नमस्कार आप देख रहे हैं सियासत का खेल जोवन कुजिले के मल्हनी विधान सभा में कल मद्दान के बाद सपा प्रत्यासी लखी यादो और बाहु वली धरंजे सिंग के समत्कों के बीच जम कर हंगावा हुआ मल्हनी विधान सभा के रीठी गाउं में लगबग 6 बच कर 5 मिनट पर मद्दान खत्म होने के बाद जेड्यू के प्रत्यासी धरंजे सिंग और सपा प्रत्यासी लखी यादो के समत्कों के बीच किसी बाद को लेकर विवाद खड़ा हो गया बिवाद इतना बढ़ा की दोनों त्रफ से नारे बाजी होने लगी मामला गरमाता ही चला गया और दोनों पक्ष में हवाई फाइडिंग भी हुई जिसमें सपा प्रत्यासी लखी यादो के समत्क संदीप यादो नाम के एक बिट को पैड में गोली लग गई घटना के बाद तनाव को बढ़ता देख तुरंत भारी पुलिस पोची और पुलिस में भी हवाई फाइडिंग करते हुए भीड को इतर बितर कर दिया घटना के बाद जिले के मलहनी विधान सबात छेत में हड़कम पमच गया घटना स्थल पर इस्थित तनापूड होने के नाते पुलिस बल मौके पर पहुच कर भाँपर तैनाथ को गई घाय लुवक सिक्रारा थाना छेतर के रीथी बजार का बताया जा रहा है जिसे गोली लगी है सिक्रारा पुलिस दोड़ा जिला अस्थाल लाया गया जहां पर विक्त को इलाद चल दहा है महीं आपको बता दे कि संदीप यादो नाम के विक्त ने जेडियू के प्रत्यासी धंजर सिंग पर आरोप लगाया है कि उनके दोड़ा ही उन पर फारिंग की गई है आपको उता दें कि इस दिवार में घायल युवक ने जेडियू के प्रत्यासी बाहु बली पूर्व सांसर धंजे सिंग के समस्कों पर गोली चलाने का आरोप लगाया है सुचना पर पहुची पुलिस में हवाई फारिंग करके इसी तरह मामले को सांथ कराया अगर आपने हबी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लें बेल बटन जरू दबाएं वीडियो देखने के लिए धन्वा देखें